हमने सीखा। पहला, त्रिकोणमिति अनुपातों की मदद से हम पेड़ों, भवनों, मीनारों, ग्रहों, तारों आदि में पारस्परिक दूरी व ऊंचाई निकाल सकते हैं। दूसरा, दृष्टि रेखा प्रेक्षक की आंख से प्रेक्षक द्वारा देखी गई वस्तु को मिलाने वाली रेखा होती है। तीसरा, देखी गई वस्तु का उन्नयन कोण दृष्टि रेखा और क्षैतिज रेखा से बना कोण होता है जब वस्तु क्षैतिज रेखा से ऊपर होता है। चौथा, देखी गई वस्तु का अवनमन कोण दृष्टि रेखा और क्षैतिज रेखा से बना कोण होता है जब वस्तु क्षैतिज रेखा से नीचे होती है। पांचवा, किसी भवन, मीनार आदि के पाद से पास स्थित किसी बिंदु से भवन या मीनार के शिखर का उन्नयन कोण पाद से बिंदु की दूरी बढ़ने के साथ साथ घटता जाता है। छठवां, किसी भवन, मीनार आदि के शिखर से उसके पाद के पास स्थित किसी बिंदु के अवनमन कोण का मान पाद से बिंदु की दूरी बढ़ने के साथ साथ घटता जाता है।